दोस्तों, हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं सैमसंग के बैटरी चार्जिंग प्रॉब्लम के बारे में। दोस्तों, यहाँ पे हम मैं आपको बताने वाला हूँ अपने सैमसंग के फ़ोन का, अगर आपके यहाँ पे बैटरी चार्ज नहीं हो पा रहा है, अगर आपका आपको पता नहीं चल रहा है कि आपके जो है फ़ोन में प्रॉब्लम है या फिर आपके बैटरी में या फिर आपके केबल में, तो आपको मैं आपको बताऊंगा कि अपने सिंपली तरीके से जो अपने फ़ोन का जो है बैटरी जो है चार्ज कर पाएंगे और यहाँ पे ये भी पता लगा पाएंगे कि यहाँ पे आपके जो है किस चीज़ में प्रॉब्लम है, आपकी चार्जर का जो है चार्जिंग का जो है चार्जिंग ख़राब है या फिर आपका फ़ोन का केबल मतलब चार्जिंग का केबल जो है ख़राब है या फिर फ़ोन में कुछ प्रॉब्लम है। आपको बहुत सारे लोगों को यहाँ पे प्रॉब्लम आता है कि बोलते हैं मेरा फ़ोन जो है चार्ज नहीं हो पा रहा, जल्दी जल्दी चार्ज नहीं हो पा रहा, स्लो चार्जिंग हो पा रहा। तो आपके लिए मैं आपको एक तरीका लेकर आया हूँ, काफ़ी जो है इंटरेस्टिंग जो है फीचर्स है, मतलब तरीका है एक, मैं आपको बताऊँगा। सिंपली आपको आपको यूज़ करने के लिए मैं आपको बता दूँ, उससे पता करने के लिए कि आपका फ़ोन का बैटरी जो है प्रॉपर सही तरीके से चार्ज हो पा रहा है या नहीं हो पा रहा, तो उसके लिए मैं आपको बताऊंगा क्या करना है क्या नहीं करना है। आपको पूरा वीडियो देखते रहिए और आपको ऐसे ही फ़ोन से रिलेटेड जो है जानकारी चाहिए और फीचर से रिलेटेड जानकारी चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो मैं आपको चलिए मैं आपको बता दूं सिंपली आपको करना क्या है। सिंपली आपको एक जो है एप्लीकेशन डाउनलोड करना है जिसका नाम है एशू बैटरी। यहाँ पे देख सकते हैं मेरे फ़ोन में एक जो है एप्लीकेशन है जिसका नाम है एशू बैटरी, देख सकते हैं। आपको यहाँ पे अच्छे से नहीं दिख रहा होगा, यहाँ पे एसू बैटरी यहाँ पे नाम है इस एप्लीकेशन का। सिंपली आपको गूगल प्ले स्टोर पे आपको जाएंगे, इसमें सर्च करेंगे, आपको इसमें जाकर तो आपको मिल जाएगा, आप डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। और डाउनलोड करके आपको इंस्टॉल करना है, इसका इंस्टॉलेशन कंप्लीट करना है। ध्यान रहे आपका जो है फ़ोन का जो है चार्जिंग एक्सेप्ट नहीं किया रहा है, मतलब आपको फ़ोन को चार्जिंग में लगाकर इसको जो है अप्लाई नहीं करें, इंस्टॉल ना करें, तब ये इंस्टॉल आपका हो नहीं पाएगा अच्छे तरीके से, क्योंकि अपने जो है फ़ोन का बैटरी का जो है पूरा ये एनालाइज करता है, पूरा देखता है कि आपका जो है कितने एम एच के बैटरी की साइज़ है, तभी इसके जो है आपको ओपन करता है, पूरा फिनिश करता है सेटअप, तभी जो है आप इसमें जो है ओपन कर पाएंगे इस एप्लीकेशन को। तो सिंपली आपको इसे डाउनलोड करके ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको सिंपली आपको एक चार्जिंग का ऑप्शन यहाँ पे दिखेगा। आप देख सकते हैं चार ऑप्शन दिए जा रहे हैं यहाँ पे, चार्जिंग, डिस्चार्जिंग, हेल्थ, हिस्ट्री। तो आपको चार्जिंग के अंदर जा चले जाना है। आपको यहाँ पे देखेंगे करंट, चार्ज करंट, यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे एम्पियर दिखाता है। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं एम्पियर दिखाता है। तो अगर आपका जो है पता नहीं चल रहा है कि मेरा फ़ोन कैसे चार्ज हो रहा है, आपका केबल ख़राब है, बैटरी ख़राब है या फिर चार्जिंग ख़राब है, तो आपको सिंपली आपको पता करने के लिए सिंपली आपको इसको ओपन करके चार्जिंग वाले ऑप्शन में आकर यहाँ पे आपको ये देखना है आपका जो है आपका चार्ज करंट कितना आपको देखने को मिल रहा है, मतलब चार्ज में लगाने के बाद चार्ज करंट कितना देखने को मिला है। अगर आपका यहाँ पे सत्रह सौ या फिर पंद्रह सौ मिनिमम आपको है बारह तेरह सौ भी आपको देखने को मिला है, तो काफ़ी अच्छा है, आपका फ़ोन का बैटरी जो है चार्ज हो जाएगा प्रॉपर तरीके से। जैसे यहाँ पे मैं अपने फ़ोन को यहाँ पे चार्ज में लगा रहा हूँ, ठीक है, यहाँ पे मेरा सब कुछ यहीं पे रखा हूँ। तो अपना जो है यहाँ पे चार्जर जो है मैं अपने प्लग इन कर लेते हैं, ठीक है। करने के बाद मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ कि मेरा जो है चार्जिंग का जो है एम्पियर कितना दे रहा है, ठीक है। तो मैं अपने फ़ोन को जो है चार्ज में लगा रहा हूँ, यहाँ पे देख सकते हैं अपने फ़ोन को यहाँ पे चार्ज में लगा रहा हूँ। तो देखना यहाँ पे एम्पियर मेरे को कितना दिखाएगा।
देख सकते हैं यहाँ पे एम्पियर जो है अभी नहीं शो शो करेगा, मतलब कुछ सेकंड के बाद यहाँ पे शो करेगा। तो देख सकते हैं अभी यहाँ पे ये शायद ओपन नहीं है क्या, यहाँ पे चार्जिंग तो दिखा रहा है, ठीक है, यहाँ पे चार्जिंग दिखा रहा है, लेकिन एम्पियर अच्छे से कनेक्ट नहीं हुआ है। एम्पियर इसका, हाँ एम्पियर देखिए अभी आया था दोस्तों, देख सकते हैं चार्जिंग शो कर रहा। अभी देखते हैं इसका एम्पियर, देख सकते हैं इसका एम्पियर आपको मिल रहा है 413 एम्पियर। एम यहाँ पे देख सकते हैं एम्पियर अभी बारह तेरह सौ आया था। तो मेरा यहाँ पे देख सकते हैं ग्यारह सौ, देख सकते हैं ग्यारह सौ चौदह आपको शो हो रहा है यहाँ पे ग्यारह सौ चार्ज करंट ग्यारह सौ चौदह, मतलब आपने फ़ोन में मतलब धीरे धीरे मतलब कम बेसी होता रहता है ग्यारह सौ दस। तो मेरा फ़ोन मतलब यहाँ पे अभी इतना चार्ज है साठ परसेंट, मतलब ज़्यादा ही चार्ज है। तो यहाँ पे आपको ये मतलब अपने हिसाब से जो है आपके फ़ोन में जो है प्रोवाइड कराता है करंट एम्पियर चार्जर। तो देख सकते हैं अभी मेरा बहुत ही मतलब अच्छा आ रहा है फ़ोन का जो है बैटरी अच्छे से मेरा वर्क कर रहा है, चार्ज हो रहा है। अगर आपका यहाँ पे एम्पियर मतलब आपका यहाँ पे बैटरी जो है कभी कभी ऐसा होता है जो है शो करता है यहाँ पे, लेकिन यहाँ पे फ़ोन जो है चार्ज नहीं हो पाता है। तो यही प्रॉब्लम होता है जो आपका एम्पियर यहाँ पे पूरा दे नहीं पाता है, सिर्फ आपका एम्पियर दो सौ, सौ, पचास, डेढ़ सौ, दो सौ दिए देता रहता है। तो आपका फ़ोन का जो है बैटरी बहुत जो है मतलब देरी से चार्ज होता है, आपका शो करता है, लेकिन यहाँ पे आपका फ़ोन का बैटरी जो है चार्ज नहीं हो पाता है अच्छे तरीके से। देख सकते हैं मेरा एक हज़ार से ऊपर दे रहा है, तो मेरा फ़ोन जो है बैटरी अभी फुल मतलब फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा है तभी इतना दे रहा है। आगे अगर मेरा यही कम रहता thirty percent, fifty percent, fifteen percent, पंद्रह बीस परसेंट रहता तो ये मेरा जो है बारह तेरह चौदह सौ पंद्रह सौ देता। अगर आपके फ़ोन में जो है सत्रह सौ अठारह सौ दे रहा है तो काफ़ी अच्छा है। अगर यहाँ पे चेक कर लेना अपना फ़ोन जो है चार्ज लगाकर चेक कर लेना कि आपका जो है एम्पियर कितना दे रहा है, आपको पता चल जाएगा कि आपका चार्जिंग ख़राब है या फिर आपका फ़ोन का ये जो है पिन ख़राब है या फिर आपका जो है ये केबल ख़राब है, आपको पता चल जाएगा। तो इस तरह अपने फ़ोन को जो है बैटरी जो है चार्जिंग को चेक कर पाएंगे कि मेरा फ़ोन जो है असल में मतलब है क्या चीज़ ख़राब क्या है कि चार्ज नहीं हो पा रहा। बहुत बार ऐसा होता है कि हम लोग के फ़ोन में जो है यहाँ पे चार्जिंग शो होता शो हो रहता है, लेकिन यहाँ पे चार्ज नहीं हो पाता, फुल चार्ज नहीं हो पाता, मतलब बहुत ही देरी से देरी से चार्ज होता है। तो यही यहाँ पे जो है प्रॉब्लम होता है, जो एम्पियर इसका मतलब सौ पचास डेढ़ सौ देता रहता है तो उससे मतलब चार्ज नहीं हो पाएगा। देख सकते हैं मेरा प्रॉपर एक हज़ार से ऊपर दे रहा है, तो मेरा अभी जो है फ़िलहाल कंडीशन ठीक है, बैटरी और चार्जिंग केबल का सब कुछ ठीक है, मेरा जो है चार्जिंग हो रहा है अच्छे से। तो इस तरह अपने फ़ोन में जो है अपना चेक कर सकते हैं और इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल तभी करिएगा जब ये अपना जो है चार्जिंग जो है प्लग आउट करके ही अपने फ़ोन को इंस्टॉलेशन कीजिएगा, अपने इस जो है एसू बैटरी एप्लीकेशन को इंस्टॉलेशन कीजिएगा, इंस्टॉल कीजिएगा। उसके बाद आप पूरा इंस्टॉल कंप्लीट होने के बाद, फिनिश होने के बाद आपको यहाँ पे लगाकर चेक करके देखना है कि आपका फ़ोन का जो है करंट एम्पियर चार्जर कितना दे रहा है, कितना शो हो रहा है, ठीक है। तो इस तरह अपने जो है एम्पियर चेक कर सकते हैं अपने ईजी तरीके से। अगर आपका जो है एम्पियर यहाँ पे अगर आपका एम्पियर पंद्रह सौ, सोलह सौ आ रहा है तो अब तो आपको ठीक है, लेकिन अदरवाइज़ अगर नहीं आ रहा है तो मतलब देख लेना, अपना चेक कर लेना चार्जिंग या फिर केबल ही ख़राब हो सकता है। क्योंकि मैं आपको ऐसा ये इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे मेरा जो है एक फ़ोन था जिसका केबल ख़राब था, यहाँ पे सिर्फ यहाँ पे पचास सौ, डेढ़ सौ कभी भी माइनस में एम्पियर चल रहा था, तो यहाँ पे मेरे को यहाँ पे केबल चेंज करके देखा तो यहाँ पे शो हो रहा था, मतलब बहुत ही कम शो हो रहा था। दूसरा चेंज चेंज किया तो मेरा यहाँ पे सत्रह सौ, पंद्रह सौ देने लगा, मेरा फ़ोन अच्छे से चार्ज होने लगा। मुझे लग रहा था चार्जिंग ही ख़राब हो गया, मैं तो चार्जिंग भी बदल कर देखा था लेकिन नहीं हो रहा था, केबल ही ख़राब था, ठीक है। तो इस तरह पर हमने फ़ोन का बैटरी को चार्ज को चेक कर सकते हैं। अगर वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बस तब तक के लिए वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।